टीवीएस मोटर जल्द ही भारत में flex fuel से चलने वाले दोपहिया वाहनों को लॉन्च कर सकती है। कंपनी ने बताया है कि वह अगले साल अक्टूबर से दिसंबर के बीच अपनी पहली flex fuel bike को अंतिम रूप देगी। हालाँकि कंपनी पहले भी flex fuel bike पेश कर चुकी है, लेकिन इस बार कंपनी का यह मॉडल उत्पादन के लिए तैयार होगा। एक आधिकारिक बयान में टीवीएस ने कहा कि सितंबर से अक्टूबर 2024 के बीच इस बाइक का उत्पादन शुरू किया जाएगा। यह जानकारी कंपनी ने सोमवार 12 दिसंबर को दिल्ली में आयोजित इथेनॉल टेक्नोलॉजी एग्जीबिशन में दी। आपको बता दें कि केवल टीवीएस ही नहीं बल्कि Bajaj auto, Hero MotoCorp, Honda two wheeler और सुजुकी मोटरसाइकिल जैसी दोपहिया वाहनों की बड़ी कंपनियों भी इथेनॉल वाहनों को उतारने की तैयारी में हैं। इस प्रदर्शनी में रॉयल एनफील्ड और यामाहा मोटर इंडिया ने भी हिस्सा लिया था। इस प्रदर्शनी में देश की सबसे बड़ी कार निर्माता मारुति सुजुकी भी अपनी flex fuel car के साथ शामिल हुई थी। कार निर्माता ने वैगनार वैगन के flex fuel model का प्रदर्शन किया था। फ्लेक्स इंजन वाहनों को flex fuel से चलने के लिए तैयार किया जाता है। ऐसे वाहन पूरी तरह इथेनॉल, flex fuel, petrol और इथेनॉल का मिश्रण या पेट्रोल डीजल से चल सकते हैं। इथेनॉल से चलने के कारण ऐसे वाहन हानिकारक गैसों का उत्सर्जन कम करते हैं और पर्यावरण को भी कम नुकसान पहुंचाते हैं। केंद्र सरकार भारत में फ्लेक्स इंजन वाहनों का निर्माण शुरू करने के लिए नीति तैयार कर रही है। इस नीति के लागू होने के बाद देश में वाहनों कंपनियों के लिए फ्लेक्स इंजन वाहनों का निर्माण करना अनिवार्य होगा। एक अनुमान के अनुसार flex fuel से भारत में हर साल एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा के इथेनॉल का कारोबार किया जा सकता है। इथेनॉल के उपयोग से भारत की निर्भरता पेट्रोल के आयात पर कम होगी और करोड़ों रुपए के राजस्व की भी बचत होगी। इसके अलावा इथेनॉल मिश्रित flex fuel के इस्तेमाल से वाहनों से होने वाला प्रदूषण भी कम होगा।